आज मैं आपको बताऊंगा जेविक खाद वे गोबर के खाद बनाने के बारे में यह पताने से पहली मैं आप सभी से निवेधन करना चाहूंगा कि अभी तक मेरी यूट्यूब चैनल एगरोजट एक्समिनरा आपको सस्क्राइब नहीं किया है तो करपे अभी मेरी चैनल को स 10 लीटर मोतर एक केजी ख्राव या पुराना गुट जिससे हम खाने के काम में नहीं ले सकते एक केजी दाल काटा एक केजी पिंपल या बर्गत के पेड़ के निजे की मीटी लेकर एक लीटर पानी लेकर इन सभी चीजों को गोल बना ले और गोल को चाहां के अंदर 15 दिन में पहुंस कर मीटी में उपस्तित अफसेट प्रडारों को शड़ा कर खाद में प्रियुक्त करते रहेंगे और यदि आप इस गोल को बहाई के तुरंत पहले तथा उसके बाद 21 दिनों के अंतराल से 3-4 बार छिड़काव करें तो यह और अधिक फायदे मंद होगा और इ इस कच्चे गोबर का उपयोग हम खेत में खाद की रूप में प्रियोग करते हैं वो समनेत्य कच्चा गोबर होता है जिसका उपयोग से कीट हुए रोगों का अकर्मन बढ़ता है ताब फसल को पौस्तित वे कम मातरा में मिलते हैं क्योंकि हम डेर को खुला छोड़ देते जिससे गोबर में उपस्तित पौस्तितों पानी के साथ भाब बनकर उड़ जाते हैं तो आज मैं आपको बता हूँगा कि किस तरह हम गोबर से अच्छी खाद बना सकते हैं जिसके अंदर पौस्तितों की मातरा दिखो तो आईए जाने सरव पर्तम हम एक पौली थिन को जमीन पर बिचा कर उस पर गोबर के डेर लगा लेते हैं सभी तरफ के किनारों को लगबग आदा या एक विट उंचा उठा कर प्याला नुमा बना लेते हैं इसके बाद इसमें बाल्टियों या पाइपों से इतने मातरा में पानी डल जा जाता है कि सारा गोबर देर उपर से नीचे तक गिला हो जाए पानी से गच करने के लिए देर में जगह जगह लखडिया स्रीयों से चेदब बना देते हैं और ने के साथ साथ है अभी हमने सटाटर या जावन के बार निके बात की थी उसका प्रियोग아서 पाने के साथ साथ कर सकते हैं जिससे गोवर का सडन जल्दी होगा अब काले रंकी पॉली थिन की साहिता से डेर को अच्छी तरह से डग दिया जाता है तता यह सायुदानी रखें कि पॉली थिन कटे या फटे नहीं तता आवारा परसू इसको नुक्सार ना पहुंचाई थो कि यदि नहीं आती है प्रव्रागत खात त्यार करनें पांस आठ अथ महीने लगते हैं जब कि इस वीधी में डेड़ से दो मेने या तीन मेने लगबग त्यार हो जाती है अब हाद में खरपत्वार वाइन जो बीज होते हैं वह सड़कर नश्ट हो जाते हैं , पॉली थिन से डखने से मेथेन गेस वाविमडल में नहीं मिलती है जिससे करण प्रयावण सुद रहता है तता इस खाद का प्रियोग खेद में करने से दिम्मक का प्रकोट भी कम होता है उंचित महात्रा में ताब मान हुए नमी मिलने से सुकसम जिवानों की सक्रियता पुरानी वीदी की तुलना में तिरुवे रहती है अच्छी तरह से गलने वा स्टने के कारण पोस्तुत्वे सिंग रहा हुए संतुलित मादरा में फसल को मिलती है तो इस तरह हम गोबर की खायद का निर्मान करकर वसल को प्रस्तुत्वे परदान कर सकते हैं तता पैदावा अधिक से अधिक ले सकते हैं तता रासाजनी खायदों के उप्योग से बच सकते हैं